Hey what's good on guys कैसे हाँ से भी लोग Welcome back to the video of GDA5 And guys आज हम लोग दुबारा से खेल रहे हैं GDA के अंदर Derby Challenge And guys आप लोग देख सकते हो आज के challenge में हम लोग को Mr. Chop को Derby में करना है Defeat Mr. Chop यहाँ पर Green Guadi के साथ निकल चुके है आप लोग भी भाही करेंगे Mr. Chop भाई थोड़ा राम से चलाओ नहीं तो पहले ही मर जाओगे ब्रो Mr. Chop अभे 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 Starting हुए नहीं भाई पहले से ही यहाँ पर हाथा पाई शुरूए ले Oh Oh Chop कहा गया Okay guys निशाना साथ दिया गया है और यहाँ पर होमिंग मिसाइल रवाना हो चुकी है Chop के तरफ अब बस मेरे को किसी तरह से इसको नीचे गिराना है ओ भाई अभी मैं मर जाता Okay guys काफी जादा कम एरिया मिला है हम लोगों को लड़ने के लिए But tension मतलो इतना ही काफी है दोस्तो Chop के उपर हम लोगों को continuously pressure बना के रखना है और बाकी काम तो मैं automatically देख लूँगा भाई इतना असान नहीं होगा बोल रहा हूँ आपको अच्छा से लड़ाई करो मेरे से अबै मैं गाड़ी घुमाता हूँ तो तू क्यों घुमा लेता है और राइट जा भाई उदर से आ उदर से आ भाई अच्छा से लड़ाई करेंगा अपर लोग और ये shot अरे फिर पज क्या भाई क्या मौका मिलेगा दोस्तों हम लोग को क्या हम लोग चौप को हरा पाएंगे ये मिस क्यों कर जा रहा हूँ मैं ये मारा shot ओपाई निकला लगता है निकला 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 पूम ओके मौत का कुईा वाला सिच्वेशन बन चुका है दोस्तों चौप हमारे अगल बगल से बहुत ही जात इसे निकलते हूए इसके साथ बाहर मरना अपनी मौत के करीब जा रहे हूँ अबे तेरी तो रुक बताता हूँ तिरे को बाई एक तो तो पहले नीचे मिल मेरे से ब गाईज शॉर्ट लगा और ये थोड़ा स्लो करके इसको मारूंगा मैं यह किया इसको स्लो नहीं फिर बज गया अभे भाई यह बंदा रुखता क्यों नहीं है गाईज तको मैं ही रुख जाता हूँ अभाई ओ भाई अच्छे से माना पड़ेगा गाईज ओके हेर भी को हेर उनको बुला ना पीछा नहीं करने का ब्रो और या यह क्या हो गया भाई और मारता रही है ड्रिफ्ट भाई साब देख रहो गाईज ड्रिफ्ट मारने थे बैटके और नहीं मैं क्यों गिर गया और भाई खुशी खुशी मैं मैं भी अंदर गिर गया बताओ यार मतलब इंदा तो अभी तक मैं भी हूँ ब्रो अरे मैं तो गाड़ी से निकल लेहीं नहीं वालो भाई वाई एड़ सेकेंड हमारी गाड़ी में यार बुलेट प्रूफ वाला सिस्टम लगाया तो है इन लोगों ने यार इतना जादा क्रश कर रहे ना मैं मर गया अभे यार चॉप के बच्चे तो राउंड जीत गया तो पिछले राउंड में कुछ अनफोर्सीन सर्कम्स्टैंस के वज़ा से हम लोग यहां पर मौत का स्वात चक चुके थे मेरे को अंदर कूदना नहीं चाहिए था भाई पता नहीं मैं भी क्या सोच के अंदर कूद गया मेरे को लगा चॉप एक दम शियोर एंड सर्टें मर जाएगा वह नहीं अब यह चौप तू कहां से आया भाई और कहां से आऊंगा मैं अभी रूख तरको बताता हो चल चल कहां भागरो ब्रो अरे मैं कहां भागूंगा रुक ना तेरे को बताता हो मैं अल्राइट गाइस डर्बी का नंबर वन रूल होता है अपने दुश्मन को चेटनी चका दो ओ यह अरे अरे फिर बज़ गया यह चलो गाइस इधर से फोकस अरे यह गाड़ी घुमाते रहता ह जंदगी भर आजा यह अचाँ यह दर्बी दर्बी मुश्किल यार इससे बंदें मरती ही नहीं है रुक जाो रुक जाओ मैं इधर से मारूगा ओो मौका तो था जा यह चलो कोई नहीं एक और पार मारें गे शॉट और यह जबता शौट के सत नेकिन डर्बी के अंदर तो अपन लोग थो सब बेट खेलेंगे, ठीके, आज अब रूँ, मैं तेरे को मौका दे रहा हो, खुद को मारने का, हिट मी, ठीके, अराम से मारी हो, कोई टेंशन की बात नहीं है, और गाइस, जैसे ही आने वाला होगा, अरे, ब्रेक मार लिया, अरे, तू तीरी, ऐसी कितने इसी फसा क्यों ली भाई तू, आट भाई ने कितना बड़ा बेवकूफ दिखाई देता हो, मैं आपको, अबे, बहुत बड़ा दिखाई देता है, लेकिन, आपे, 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 उस ही मार दे गई तो, गाइस, हम लोग लगता है, चौप आज फुल ट्रेनिंग करके आया है, वाट भाई, मेरे को नहीं हरा पाओगे, ब्रो, आल राइट, गाइस, काफी जादा दिमाग लगाने के बाद, मेरे को कुछ समझ नहीं आ रहा है, चौप यहाँ पर भाई, अच्छे से खेल भी नहीं रहा है, अपन अतर गिर रहा है, बहए, मेरे को तो लगता है, टायम आउट से ही राउं खतम हो जाएगा, चौप आउट भाई को इना डर्भी बना ही क्यों है, प्रो, अरे, तेरी तो, मेरे को मारेगा, शा운ध कर रहा है, तेरी तो, मेरे को मारे लक्रो, रुक रुक, ब्रुक, ती बॉ एक सिकेंड यह क्या था भाई मैं उपर से कैसे जंप करके निकल रहा हूँ और यार यार गाड़ी काटने के चकर में फिर अंदर गिर गया है चलो गाइस लगता है हमारा फिर से लोग भजिया पाओ बनाएंगे पिछले राउंड के जैसा यह देखो भाई ब्लेंडर में नॉन स्टॉप कुछ आई हो रही है मेरी अबे थोड़ा आराम से इजट करो यार इंसान की ऐसे गड़ कुछ ले जा रहे है भाई गाईस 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 लुगे दिस यह क्या हो गया भाई अपल लुग बहार आगे ग्लिच करके वट डा है चौप के बच्चे इधर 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 गाड़ी के बहार निकल आबे यार तू भाई चीटिंग करता है मर गया गाईस मैं सोच रहा था भाई फिस्ट फाइट करूगा इसके साथ भाई मेरे सामने कोई भी तरकीप लगानी कोशिश मत करो ब्रो आज मैं ही जीत कर जाओंगा घर वापस ओल राइट सो गाईज टाइब राउंड नमबर थ्री ऑफ लास्टीम स्टैंडिंग को रूमा ब्लेंडर बोल डर्भी भाई इतना बड़ा नाम है इन लोगों का चलो राउंड स्टार्ट करो बाई ज्यादा टाइम नहीं है अपने पास पिछले दो राउंड में बहुत ही जादा घटिया हम लोगों को मौत मिली है इस बार मेरे को विक्ट्री मिलेगी की नहीं लगता है ये वाला हम लोगों के लिए थो ऐसा अनलखी हो गया गाईज अभी तक जितने भी हम लोगों ने डर्भी किये है ओहो क्या कर रहे हो सर ए अराम से अरा भया फट मत जाईयो ओए क्या दोस्त ये तो फाइटर जेट में बैट रहे है अब रुक जा चॉप के बच्चे आई लोट लेट ये ले बाई ये ले तेरी तो ओ निकल गया कही मैंने मदद तो नहीं कर दी इसकी लोल भाई बाद मैं मिलूगा आपसे टाटा अरे मेरे लिए भी एक फाइटर जीट होनी चाहिए गाईज लेट मी चेक ठीग है अगर इसको एं लोगों रट जेत डी है तो मेरे को भी जरूर दी होगी ये रहा मेरा फाइटर जेत रुख रुख भाई अपन लोग हावा में लडाई करेंगे एक सेंट काइसमे यeping बास मैं जीत कैसे किया अच्छा छोप टकरा गया और राइट तो गाइस टाइम फॉर राउंड नमबर फॉर अफ करूमा ब्लेंडर बॉल डर्बी तो गाइस पिछले कुछ राउंड में किस्मत ने हमारा साथ दिया है ठीक है मलब एक ही राउंड में दिया है अभी तक तो लेकिन मैं भाई अपने इस गुड लग पर यकीन रखता हूँ दोस्तों भाई बहुत खराब स्टार्टिंग हुई थी मैं सज बतारू दो राउंड हार चुकि हम लोग पहले ही मैच के लेकिन अभी हम लोगो को रिकवरी लेनी करें दो निकले और यहाँ पर मिस्तर चौप का हम लोगा ने पत्ता कर दिया है गुल अबे बच के से गया हुए यह अज़िए असानी से नहीं मरने वाला हूं मैं औरे सर आप तो प्रो निकले एक काम करो सर इतना प्रो ने घर लेके नहीं जाओगे थोड़ा मर जाओ यार तो थोड़ा दया कर दो, हमारे उप़र? वाफ वस्त भाई, आपके जासा pro आदमी आज दया की भीक मांग रहा है मेरे से? भीक नहीं मांग रहा है मैं तेरे से भाई, मैं बोल रह inherently हो कि थोड़ा अगारी को slow कर ले नहीं तो, भाई, दोनों मरेंगे भाई यार पता है मैं इसके उपर पूरा strategy आजमाने की कोईश कर रहा हूँ guys किसी तरीके से angle बना कि हम लोग इसको ramp के बाहर उचाल सके बट जिन लोगों ने भी इस ramp को design किया है न ब्रो बहुत इक गंदा design है भाई इतनी उची उची दिवाले कौन ओए chop तू कहा गिर गया ओट भाई यारे थोड़ा सा गाड़ी फिसल गया इसके वज़ा से नीचे गिर गया ब्रो वेल नेवर माइन डाट अपर लोग भी नीचे गिर चुके हैं तो क्यों न गाइस जो पिसले राउंड में हम लोग नहीं कर पाए थे इस बार किया जाए है ना चल फिर से fighter jet में बैठते हैं यहां पर से निकलते हैं लेट्स गो लेट्सको लेट्सको अब यार इरिया में अंदर जा나 ना बड़ा मुश्किल है पता नहीं चलता ही आरिया है कहां पर और ये तो बाई, तक्राना कहा है, टक्राना नहीं है, I don't know, कि मैं अरिया के अंतर जापाऊंगा, कि नहीं, गाइज, मेरे पास बहुत कम टायम बचा है ब्रो, अरे, लगता है, गाई, चॉप भी हारेंगा, मैं भी हारूंगा, ये फाइडर जेट कहा गूम रहा है, ओके एरिया में आ गया लेकिन मर गया वाँ अबे ये क्या लोजिक है एरिया में तो घुसा दिया लेकिन भाई मर गया मैं तो हम लोग यहाँ पर आई थिंक चार राउंड हार चुके है नहीं तीन राउंड हार लिया यायर मेरा मुझ काला हो गया गाईज अग्दम मेरे को अच्छा नहीं लग रहा है बताओ हम लोग को जीतने की आदत है और आज पता नहीं क्या हो गया हमारे साथ चॉप दप्रो ने हमारी आज बैंड के बजा के रख दी गाईज बैंड टो मैं डेली बजाता हूं नोटेस आपने आज किया अरे चल्ला कभी कबार वो बोला जाता है ना कि किस्मत पहलवान तो गदा भी भलवान आज तेरे साथ वही हो गया है दोस्त और यहाँ पर फिर से भाग भग औ अरे दोस्त तेरे पास इस तार्टिंग में मस्ती तो करने देते अरे रुक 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 तरे से फाइडर जेट लेनी है मैं रहे रहा इसानी से नहीं जाने दे सकता उँं दोस्त रुक रुक हो गाईज we can't let him escape रुक तरी ऐसी के थासी ऐसी ऐसे कैसे निकल और भाई मैं जा रहा हूँ दूसरी fighter jet लेने ब्रो अरे दोस्त तेरे पास इतना टाइव नहीं है I don't think अबे नहीं मेरी fighter jet मतले मैं टेक आफ कर रहा हूँ मैं टेक आफ कर रहा हूँ और ये ये क्या हो गया अबे वह जट के उपर गिड़ा पड़ा है गाइस इसी के साथ चॉप को अलवीदा बोल दो क्योंकि अपर लोग तो भाई उसके बाद गिरे थे ओर तीरी तो नहीं नहीं पीच से नहीं पीच से नहीं इस बार नहीं मरने वाला मैं अब हम लोग जीत करके इस राउंड को फाइनली एंड करते हैं बहुत मस्ती मजाख हो गया है ना दोस्तू अब जादा देर तक भाई नौटंकी नहीं करनी अपने को हम लोगो ने चॉप को अच्छा कासा सबक सिखा दिया है अभी पी चॉप अच्छली देखा जाए तो जादा की लीडबार ये क्या करते हैं भाई नहीं नहीं ब्लेंडर में कूट गया मैं अरे यार छोड़ो अटाओ गाईज ये विक्ट्री चॉप ही ले जाएगा लगते है क्योंकि फाइनल राउंड जीतते के साथ वही विनर है तो कॉंग्राचुलेशन्स मिस्तर चॉप आप जीत चुके है आज का चैलेंज गाईज वीडियो पसंद आई आप लोग को तो लाइक ज़रूर से कर देना चैल पर नहीं हो मेरे दोस्तों तो सब्सक्राइब कर देना मैं मिलता हूँ आप सभी से अगली वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स और वाचिंग एंड हम मेशा की तरह स्टेई फ्रॉस्टी